हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टू ट्रेट विचारू आज मैं आपके लिए काली मिर्च से होने वाले फैदों के बारे में बताऊंगी जैसे कि आप सब जानते हैं कि काली मिर्च का यूज सबजियों में किया जाता है काली मिर्च मसालों में प्रमुक्स्तान रखती है काली मिर्च सेहत में भी काफी फायदे मंद होती है काली मिर्च सर्दी जुकाम खांसी में काफी फायदे मंद साबित होती है शैद के साथ चुटकी भर काली मिर्च का प्रयोग करने से सर्दी खांसे जुकाम में हमें काफी राहत मैसूस होती है ये हमारी immunity को strong बनाती है चुटकी भर काली मिर्च को चाय में मिलाकर आप इसे ले सकते हैं इसकी तासीर जो है ठंडी होती है ये blood pressure को भी control रखती है शरीर के किसी भी अंग में सूजन हो तो आप काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं काली मिर्च के सेवन से दिमाग की शमता को तेज किया जा सकता है ये हमारे cholesterol को भी control में करती है blood sugar level को भी ये हमारे control में रखती है नियमेत रूप से काली मिर्च के सेवन से पेट फूलने की समस्या, गैस बनना और पाचन क्रिया की प्रॉब्रम से भी इसमें राहत मिलती है आप काली मिर्श का यूज प्रति दिन अवश्य करें ये दांतों के दर्द में भी काफी राहत प्रदान करती है चुटकी भर नमक और चुटकी भर काली मिर्श को मिला कर दांतों पर मलने से दर्द में काफी राहत मिलती है आप अपने डेली यूज में काली मिर्श को जितना हो सके आप यूज करें इसे आप सैलेड में, सूप में, किसी भी यूज में आप इसे स्प्रिंकल करके आप ले सकते हैं आशा करती हूँ कि आज ही मेरी ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर हाँ तो आप मेरे चैनल ट्रेट वे चारू को सबस्क्राइब और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर आवश्यक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें थैंक्स, इंजोई, बी सेफ